Hello student, I am from Shardas Unskar school and today I will teach you Hindi सब्जे. बच्चों, आज मैं आपको कवशा पाच वी का पाट साथ पढ़ाने वाली हूँ, जिसमें हम एक कहानी पढ़ने वाले बच्चों और कहानी का नाम क्या है मेरा विद्यार्थी जीवन को चली स्कार्ट करते हैं, इस काहनी में हम किसके विद्यार्थी जीवन के बारे में पढ़ने वाले हैं, हाई स्कूल में मैं मुर्ख नहीं माना जाता था, शिक्षकों के प्रती प्रेम भावना हमेशा प्रकट करता रहता, हर साल माबाप को विद्यार्थी की पढ़ाई वर चाल चलन के समद में प्रमान पत्र भेजे जाते, उनमें कभी मेरी पढ़ाई या चाल चलन की शिकायत नहीं की गई, दूसरे दर्जे के बाद तो इनाम भी पाए और पांचवे और छटे दर्जे में तो प्रमश्य वर चार रुपए और 15 रुपए मासिक शात्रवती भी मिली, शात्रवतिया मिलने से मेरी योगिता की अपिक्षा भागी से नहीं अधिक साहिता की, चात्रवतिया सब लड़कों के लिए नहीं थी और उस समय 40-50 विद्यार्थियों के कक्षा में सोराष्य प्रांथ के विद्यार्थी बहुत नहीं होते थे, अपनी तरह से दो मुझे यह याद आता है कि मैं अपने को बहुत ही योगिय समझता था, इना मतरा चात्रवति में मिलती तो मुझे आश्चरी होता, परन्तु हाँ, अपने आचरण का मुझे बड़ा ही ख्यार रहता था, सदाचा में यदि चूख होती तो मुझे रोना आ जाता, यदि मुझे से कोई एसा काम बन पड़ता जिसके लिए शिक्षक को उल्हाना देना पड़े, अत्वा उनका एसा विचार भी हो जाए, दुख नो होता, मैं पिटा, तो इस बात का बहुत दुख हुआ कि मैं दंड का पात्र समझा गया, मैं फूट फूट का रोया, यह गटना पहली या दूसरी कख्षा की हैं बच्चों, उस समय दोरा बजी एलन जी हेड मास्टर थे, वे अनुशाशन प्रिय थे, वे समय पर मेरे अंदर इसे गलत विचाड़ थे, कि व्यायाम का शिक्षा के साथ कोई समध नहीं पीछे जाकर मैंने जाना कि व्यायाम भी उतना ही मत्रकों होता है बच्चों जितने की शिक्षा और उच्ची का दूसरा कारण था, पिताजी की सेवा सुष्टा करने की तिवर इच्छा इसकूल बन होती ही तुरंत गर पूँचकर में उनकी सेवा में जूट जाता जब व्यायाम अनिवाज कर दिया तब मैं इस सेवा में विगन उपसित होने लगा मैंने अनुरोद किया कि पिताजी की सेवा करने के लिए व्यायाम से मुक्ति मिलनी चाहिए परन्तु गीमी साकर क्योकर मुक्ति देने लगे एक शरिवार को बच्चो सुबह का इस्कूल था शाम को चार बजे व्यायाम के लिए जाना था मेरे पास गड़ी नहीं थी आकाश में बादल चाह रहे थे इस कारण समय का पता न चल सका बादलों ने मुझे धोका दे दिया जब तक व्यायाम के लिए पहुंचा तक तक सब लोग चल दिये दूसरे दिन गीमी साहब ने हाजी ली देखी तो मुझे गेर हाजी पाया मुझे कारण पूछा कारण तो जो था वही मैंने बताया उन्होंने उसे सच न माना और मुझे एक या दो आना ठीक याद नहीं जुल्माना कर दिया मुझे इस बार से अतने दुख हुआ बच्चो कि मैं जूटा समझा गया मैं ये केसे सिद्ध करता कि मेरे जूट नहीं बोला पर कोई उपाय नहीं था संस्कत मुझे रेखागणिस से भी अधिक मुश्किन मालूम पड़ती थी रेखागणिस में तो रटने की कोई बात नहीं थी परन्तु संस्कत में मेरी दरश्टी से सब रटना था ये विशय भी चोथी कक्षा में शुरू हुआ चटी कक्षा में जाकर तो इस विशय से मेरा दिल बेट गया संसकर शिक्षक बड़े सलग थे विध्यार्तियों को बहुत पड़ा देने का लोग उने लेता था मैं शल्मिन्दा था बच्चो शिक्षक के प्रेम की अवहिलना न कर सका आज मेरी आत्मा मास्टर पिष्ण शंकत का उपकार मानती है अब तो मैं यह जानता हूं कि भारत वर्ष की उच्च शिक्षा में मात्र पाशा के उपरांत राष्टर पाशा, सलस्कत, फार्सी, अंग्रेजी के लिए इस्तान होना चाहिए इतनी पाशाओं की गिंती से किसी को डड़ जाने के आविशक्ता नहीं यदि विवीत कुर्वक भाशाय पढ़ाई जाय और सब विश्यो का अध्यन अंग्रेजी की द्वारा करने का बोज हम पर नव हो तो यह भाशाय भार न मालूम होती बच्चो मैंने च्छ साल की उम्र से लेकर सोला तक विद्ध्याद्जन किया परन्तर स्कुल में कहीं धर्म शिक्षा नव मिली जो चीश शिक्षकों के पास सहज ही मिलनी चाहिए थी वह नव मिली फिर भी बातागरन से कुछ नो कुछ धर्म प्रेणा में नहीं ली यह धर्म का व्यापक अर्थ ने ना है बच्चो में अच्छी तरह इस बात का अनुभव कर रहा था कि बच्चपन में पड़े शुब अशुब संस्कार बड़े घहरे हो जाते हैं इसलिए यह बात अब मुझे बहुत खल रही है कि लड़क पर में कितने ही अनेक रंतों का शवन पाठ हो सकता हैं बच्चो यह कहानी किसके बारे में थी महात्मा गाल्दी के बारे में थी बच्चो